वेल्कम बैक स्टुडेंट्स आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 1.4 इसमें जो हम टोपिक डिसकस करेंगे फर्स्ट टोपिक होगा हमारा वैंग डायग्राम्स स्यक्न ओपरेशन औU जो कि यो फ़र्स्ट है वैंगराम्स क्या होते हैं जो स्यक्स के बीच में जो ओर्रेशन होता है। उस रिलेशन को हम डायग्राम्स से होते हैं इसमें क्या करते हैं हम युनिवर्सल सेट को हम जनरली रेक्टाइबल से रिपरजेंगें करते हैं किससे रिपरेजल करते हैं शाघ्राइबल से शिखेड्स में भी तला एक ल कि उक्षेड्स एक बार मैं इनको रपकर देदा हूं देखिए अच्छी दर समझ में आयागा थीक है उनिवर्सल से को किसे रप्रेजंट करनें रेक्टेंगल से और जो हमारे सबसेट्स हों गई युनिवर्सल सेट्स के वह क्या होगे युनिवर्सल सेट्स के अंदर ही रिप्रेजंट किये जाएंगे बाइदा सर्कल्स क्लोज सर्कल्स समझ आगया अब इनके एलिमेंट्स की बात करते हैं देखिए बी एका सबसेट है तो बी को एक के अंदर रिप्रेजेंट करेंगे सर्कल को और ए और भी यूनिवर्सल सेट के सबसेट हैं ए दोनों यू के अंदर आएंगे अब définस्कों रिखेंगे जो सबसेट सबसेट दबी उसके से लिखेंगे टो और अगा और अब के टूफोर मेधे क्वें लिखेंगे जो हमारे ग की यूःमेंट्स लिखेंगे वह एabली जो हमँए यह को कि एक एलिमेंट के टूफोर शीक्स टूफोर शीक्स ऑगया एक आगया तिक एंडाखम यह पूरा का पूरा जो बांड्री एपूरी युनिवरसल सेट की एवन अंधर्वाला इपी उनीवरसल सेट का है तो यहां तक आगे हमारे 246 18 1 नहीं आया थी नहीं आया आप इस तरह से आप वेंड डाइग्राम्स में डाइग्राम्स रिपरजेंट करेंगे जो से बीच में रिलेशन्स होगा उनको वेंड डाइग्राम्स से इस तरह से पास एक्वल नहीं है और A and B have common elements, और A और B में कोई common elements हैं, तो हम उसको ऐसे represent करेंगे, universal set के लिए हो गया rectangle, A and B में common है, तो by intersecting circle, दो intersecting circle के दोबारा, क्योंकि A और B में common है, common ही आगे, यह आगे common, तो यह हमारा जो diagram है किसके लिए है, A and B equal sets नहीं है, A और B में क्या है, common elements है, तो ऐसे represent करेंगे, if A and B are two disjoint sets, disjoint sets का मतलब है, उनमें कुछ भी common नहीं है, जैसे for example, A में मान लिया हमने 1, 2, 3, और B में मान लिया 5, 6, 7, ठीक है, तो हम उनको ऐसे by non intersecting circles के दोबारा हम उनको represent करेंगे, जो elements होंगे, वो उनके अंदर लिखे जाएंगे, A के अंदर, A के elements लिखे जाएंगे, B के अंदर, B के elements लिखे जाएंगे, अब हमने Venn Diagrams के next topic करेंगे हम operation on sets, next देखिए operation on sets, operation का मतलब क्या होता, मैस में हमारे four fundamental operations होते हैं, आप lower class ही से करते आ रहे हैं, operation of multiplication, addition, subtraction, और division, चार operation होते हैं हमारे main, बट और भी operations होते हैं, अब यहाँ पर हमारा पहला operation है, union of sets, दो sets, जैसे ही हाँ पर हमने, मैंने पहले बताया, आपको चार operations होते हैं main, तो दो sets को आप add नहीं कर सकते, addition का operation नहीं होता, नहीं कोई multiplication का operation होता है नहीं division का operation होता है ठीक है नहीं subtraction का कोई operation होता है यहाँ पे हमारा जो operation है union of sets union दो sets है suppose हमारे पास A and B तो दो sets की हम union कैसे अपला ही करते हैं जोजे आप addition करते हो 2 plus 4 कितना आगया 6 तो यहाँ पे operation हमारा किसका union का तो A और B हमारे कोई भी दो sets है उनकी union A, U, B this is the operation of union यह किसको रिप्रेजेंट करता है union को जैसे हमारा यह सिंबल किसका है addition का है इस तरह यह किसका A union B बोलेंगे और कैसे A union B कैसे उप्रेट करेंगे इसको कैसे operation लेंगे हम A और B के जितने भी elements है सबको collect करो सारे elements लिखने हैं यहाँ पर आपने A और B के बट जो repeated elements है वो सिर्फ एक बार लेने है 1, 2, 3, 4, 5 वहाँ पर 4, 5 4, 5 तो इसमें आ गया सिर्फ एक बार लेने हैं दुबार अर्पेट नहीं करना 6, 7, 8, 9, 10 6, 7, 8, 9, 10 इस तरह से आपने union find out करनी है समझ आया यानि कि A union B में वो elements आएंगे या तो A के भी हो सकते हैं B के भी हो सकते हैं और दोनों के भी हो सकते हैं ठीक है इसके अगर हम definition की बात करें Union of sex A and B is denoted by A, U, B इसका मतभड नहीं किसका सिंबल है Union Gaaf इस आप से आप ओल दोस ऐलमेंट्स विच बेलोंस तो आदर A और तो B और तो बोथ A and B यह एलमेंट्स हमारे A अकेले जैसे मालो एक सेट हमारा A है 1, 2, 3, 4, 5 और दूसरा है हमारा B 1, 2 तो A के सारे एलमेंट्स आ जाएंगे A and B क्या जाएगा 1, 2 कहा से आएं सरफ A से भी हो सकते हैं B से भी हो सकते हैं यह हमारे डेफिनिशन होगी और यूनियन लेने का असान तरीका है और इसको अगर हम सेट बिल्टर फॉम में लिखेंगे A union B It is the set of all X X belongs to A और X belongs to B देखिए जो एलमेंट्स निकाला है 1 या तो A में है या जो भी हम एलमेंट्स निकालेंगे A union B में जो भी एलमेंट्स आएंगे या तो A में बिलॉंग करेंगे या B में बिलॉंग करेंगे तो A union B की सेट बिल्टर फॉम में यह है अगर हम इसकी Vand diagram से बात करें Vand diagram इसका बनाएं तो Vand diagram हमारा यह बनता है अगर A and B में common elements हैं तो ऐसे रिपरजेंट करेंगे तो यह A है यह B है तो यह जो रीजन है हमारा दोगेड़ तो यह किसको रिपरजेंट करेंगा A union B को समझ आ रहे है अब एले मेंस आप देखो जैसे फोर एक्जामबल मैं यह बनाया A यह बनाया B अब जहां से समझाता हूँ मैं आपको इसमें common क्या है आ रहा है फोर और फाइव आ रहा है ना और A में क्या है वाइन टू त्री आगे एक elements यह पुरा रिजन यह का है ना और फोर फाइव उसमें सिक्स सेवन एट नाइन टैन इस तरह आ गया इस तरह आ जाएगा ठीक है इसका इसकी कुछ प्रोपर्टीज है एक पॉइंट है हमारा नोट करनी का इस एए इस सबसेट अब बी अगर एए बी का सबसेट है देन एए उनियों बी इस उगल टू बी सुपर सेट की ब्रावर होती है आगर के सीया इस सेट तो अगर हम तो था हम दोनों की योंिशन लेंगे तो यूंहे घुट दा सूपर सेट देश ngo ना यह जो और इसकी को लिए लेंगे तो किसकी को लएगी सुपर सेट की को लाएगी ठीक है समझाया देखो क्या यह टो सुपर शेट इसकी प्रपर्टीजहें की पहली है कोमटरिटी लाओ कुमुटेटिव होते हैं जैसे आपने एडिसन में लोवर क्लासिज में आप पढ़ते आ रहे हो को फोर और चींज करो डियां चीक लिए अब यह दोनों जो ब्राबर शें अनव किस भी यूर्थर दोने वराबर वहां से पुस्ता ओं टूल से दोनों ब्राबर भाई कुमुटेटिव प्रोपर्टि इसको को हम्युटेटिव प्रोपर्टी क्याते विप्लस प्रो गरो अट union B is going to B union A, second associative, second है हमारी associative property, associative law, A union B union C, अब B किसके साथ associate है, C के साथ है, तो अब B C के साथ है, अब B A के साथ हो जाएगा, A union B union C, मैं आप बहुत आ लेता हूं, lower classes में भी आप करते हैं, for example, अगर आपको कोई एक question देदे करने के लिए, इसको associative property लगा के solve करने, associative property लगानी है, अगर आप यह नहीं, 1 plus 3, 2, 5, 6 आ गया जी answer, गलत है, आपने associative property को लगाई नहीं, इसमें, associative property कैसे लगेगी, अब पहले तू किसके साथ है, एडिसन की associative property है, तू किसके साथ associate है, 3 के साथ, अब 1, 2 के साथ हो जाएगा, अब 3, 3 plus 3, अब 6, यह associative property लगा दी, मैंने 1, 2 के साथ associate हो गया, यह हमारा, क्यूंकि आप 11 marks के question आने लगे, आपको knowledge होने चाहिए, अगर हम miscellaneous के exercise करते हैं, उसमें भी हमारा यह काम आता है, तो आपको आना चाहिए, A union B union C, इस गर दो A union B union C होता है, बाकी questions बहुत असान है, tank log, item potent log, item potent log क्या होता है, अगर हम कोई set A है, और उसी के साथ union लें, तो वही set आ जाता है, क्या जाता है हमारा, अगर A union A, अगर हम लें, किसी भी set की, उसी के साथ union लें, तो वही set आ जाता है, third, law of 5, empty set का नहीं, empty set का, अगर कोई भी set हमारे पास है, sports, A हमारे पास कोई भी set है, अगर हम union लें 5 के साथ, empty set के साथ, obviously है, empty set के साथ, कोई union, empty set में तो कोई element होता ही नहीं, वही set आ जाएगा, law of universal set का क्या rule है, universal set के साथ, कोई भी set है हमारे पास, अगर universal set के साथ, union लेंगे, तो यू तो super set है, आपको पता universal set हो, बाकि सारे set उसके क्या होते हैं, a subset होते है, a subset is universal set का, तो क्या आजाएगा, universal set, पता है ना, super set, अगर दो sets की आप union ले रहे हैं, तो किस की इक्वल आती है, super set की इक्वल आती है, तो क्या आजाएगा, you आजाएगा, दिखिए next operation है, हमारा intersection of sets, दो sets की हम intersection कैसे find out करेंगे, suppose हमारे पास, set दिया हुआ है, a set दिया हुआ हमारे पास, 1, 2, 3, 4, 5, और b हमने माल लिया, दूसरा set हमारे पास दिया हुआ है, 4, 5, 6, 7, 8, 9, हमने माल लिया दो set दिया हुए, तो इन दोनो sets की intersection, किसके represent करते है, a intersection b, जो यह symbol लगा रहा है, intersection का उल्टा यू, और वो union के लिए, यह यू होता है, और इसका यह उल्टा यू, a intersection b है, इसका मतलब, इसमें हम वो elements लेते हैं, जो दोनों में हैं, कौन elements, intersection, इसमें कौन-कौन से elements common है, 1, 2 नहीं है, उसमें, 3, 4, 4, 5, 4, 5, यह elements common है, इसमें वो elements आएंगे, जो दोनों में common है, यहनि कि दोनों में belongs करते हैं, कौन से हैं, 4 है, 5, यह वाले, इस तरह से हम दो sets की intersection find out करते हैं, अगर हम definition की बात करें, intersection of sets A and B कैसे define करेंगे, intersection of sets A and B is denoted by A intersection B, and it is the set of those elements which belongs to both A and B, which belongs to both A and जो दोनों में, इसमें वो elements आएंगे, जो A और B दोनों में, जैसे कि हमने अभी find out किया, और इसको अगर हम set builder form में लिखें, set builder form में, तो this is the set of all S, S belongs to A and S belongs to B, set builder form में ऐसे लिखेंगे इसको, अगर हम इसके van diagram की बात करें, van diagram से हम इसको कैसे represent करेंगे, this is the universal set, this is the set A, this is the set B, intersection common में, यह common है, this is A intersection B, जो यह portion है, जो दोनों का common है, वो क्या क्या चलाएगा, A intersection B, जान देते हैं, पहले एक point हम नोट करते हैं, if A is the subset of B, then A intersection B is equal to A, अगर A B का subset है, जैसे हमने पहले किया था, अगर हमारे को दो sets दिये होएं, एक set बुसरे का subset है, तो दोनों sets की union किसकी वलाती है, super set की वलाती है, similarly, अगर A B का subset है, तो intersection किसकी वलाएगी, subset की वलाएगी, for example, हम देख भी लेते हैं, example, like A मान लिया हमने 1, 2, 3, और V हमने मान लिया, 1, 2, 3, 4, 5, A किसका subset है, B का subset है, अब A intersection B लो, A intersection B क्या आएगी, common elements, 1, 2, 3, common है, 1, 2, 3, किसके वलाएगा, A intersection B, A के वलाएगा न, A B का subset है, देखो, इस example में, और A intersection B किसके वलाएगा, A के वलाएगा न, पहली है, commutative log, commutative property का यह लोग आए, commutative क्या है, A intersection B is going to B intersection A, दोना equal होते हैं, यहनिकि A की B के साथ intersection लो या B की intersection A के साथ लो, ठीक है, जाते हैं, second है associated, इसमें order change हो जाता है, commutative में, associated A intersection B intersection C is going to B, इसके साथ associated C के साथ, अब A के साथ हो जाएगा, A intersection B intersection C, कहने का मतलब है, A intersection B intersection C लो, या A intersection B intersection C के साथ लो, दोनों equal आएगे, third, distributed property, distributed property, distributed law, distributed क्या है, A intersection B union C, तो A intersection B, union, A intersection C, यह हमारा मिश्यने सेक्सराइज में, यह property यूज होती है, A intersection, A intersection B, union, A intersection C, lower classes में, हम जो numbers करते हैं, real numbers, उनमें भी यह property होती है, commodative, देखिए मैं इसको रप कर दूँ यहापे, third property हो गई, यहापे मैं इसको रप कर रहा हूँ, देखिए, for example में आपको lower classes में लेके, चलता हूँ, यहाँ पर one multiply, one multiply three plus four, यहाँ पर five लेते हैं, तो आप क्या लिखते हो, five into three, यह लिखते हो, plus five into four, यहाँ पर कौन सी properties लग रही है, distributed property, अगर मैं कहूं, इस question को इसका answer निकालो, आपने लिखा five multiply seven, 35, और मैंने बोला, distributed property यूज करनी है, तो यह गलत हो जाएगा, mathematical point of view से यह क्या है, गलत है, मैंने बोला, distributed property लगानी है, five three से multiply हो गया, जैसे a intersection देखो b हो गया, तो उसी तरह five multiply three, फिर पीच में plus है, बीच में यहाँ पर क्या union, union आ गया, तो बीच में plus आ गया, five इसके साथ four के साथ, इसी तरह a किसके साथ, c के साथ, लेकिन क्या आएगा, intersection, तो यहाँ भी क्या है, multiply आए ना, तो इस तरह से आप, 15 plus 20, 35, तो यह हमने किसको यूज किया, distributed property है, lower classes में आती है हमारी, ठीक है, यह distributed property हो गई, 4th property है हमारी, law of five, empty set का नियम, empty set को अगर हम intersection लें, set a के साथ, empty तो आपका कुछ element होता ही नहीं, तो empty set में कोई element नहीं है, तो इसका मतलब क्या आ जाएगा, empty set आ जाएगा, 4th, 5th, अब इनको मैं रब कर दू, 5th क्या है, law of universal set, universal set का लो क्या है, अगर universal set को, intersection लेंगे आप, किसी भी set के साथ, obviously universal set तो super set होता है, और a इसका क्या है, subset, और किसी दो set की आप intersection लेते हो, तो किसकी एक बलाती है, subset की बलाती है, तो किसकी बलाएगी, a की एक बलाएगी, law of item potent, item content लो क्या है, union में भी था, अगर किसी भी set को, और खुद के साथ, intersection लोगे, तो a, g, tg, आजाएगा, आप कोई भी दो set ले लो, और दोनों के intersection ले लो क्या आएगा, set a, b, वही set आजाएगा, दुबारा, ठीक है, यह मारा topic खतम हो गया, different, so intersection of sets, difference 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 of sets a and b, is denoted by, a minus b, या B-A अगर A पहले होगा तो A-B अगर B में से एक कोटाएंगे तो क्या होजाएगा B-A and it is it is the set of those elements which belongs to A but not B यानिकि इस में इस A-B में वो elements आएंगे जो A में होगे obviously है A में से B- हो रहा है B के तो सारे ही चले गए तो elements किसके बचेंगे सिरफ A के इस A-B में वो elements आएंगे A के जो B में नहीं है तो this implies this is the set of all x x belongs to A and x doesn't belong to B x B में नहीं होगा for example अगर हम इसका Venn diagram बनाएं यू योगा A योगा B तो यह जो पोर्सन है यह जो मैंने सेड़ कर रहा हूं है यह पोर्सन यह बाउंडे लगा है यह पूरा A का है बट यह जो बीच में common है यह A का भी है अब B का भी है बट मुझे A A का चीए B का मीचीए तो यह A-B जो यह पोर्सन मैंने डोट डोट किया है यह किसका है A का है B का नहीं है समझ आ रहे है सिमिलरली अगर मैं इस पोर्सन को दिखाऊँआ तो यह सरफ B का है A का नहीं है और यह किसका है हमारा यह आपको पता ही है A इंटरसेक्शन B का होता है इससे फोर एक्जामपल हम फाइन आउट दें फोर एक्जामपल लैट A इजिवर टू 1, 2, 3, 4, 5 और B हमने ले लिया 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 A माइनस B A के लिखें लेकिन वो B में नहीं होने चाहिए B का तो elements आप कोई लिखेंगे ही नहीं B के कोई भी elements नहीं आएंगे वो माइनस होंगे A का 1 नहीं है B में नहीं 2, 3, 4, 5 4, 5 नहीं लिखेंगे क्योंकि यह B के हैं B के सारे माइनस कर देने लेकिन वो elements आपने महीं लिखने जो B में हैं Common element तो चुलिए स्टार्ट करते हैं इससे 1.4 Find the union of the given pair of sets Set X दिए हुए 1, 3, 5 इसमे elements है Set Y में elements दिए है 1, 2, 3 इसके union निकालना है Union X, Union Y is equal to जैसे मैंने बताया elements को collect कर लेंगे पहले X के लिख दो फिर Y के सारे elements लिख दो जो repeat है उसको छोड़ दो जैसे X के मैंने लिखे 1, 3, 5 समझ आ गया अब Y के लिखें लेकिन जो आ चुके हैं उसको नहीं लेना 1 1 को नहीं लिखेंगे 2 2 को लिख दो और 3 3 आ चुके हैं नहीं लेना इस तरह से हम union निकाल देंगे इस तरह से आपने union निकाल देंगे ए यूनियन बी तो एलिमेंट्स पहले ए के लिख दो सारे A, E, I, O, U लिख देंगे अब B के लिखेंगे A, A नहीं लिखेंगे अब क्योंकि आ चुका है रिपीटिट छोड़ देंगे V, B लिखेंगे C, C नहीं आया C लिखेंगे इस तरह से आपने union निकाल देंगे वनमाक्स के कुश्चन आते हैं हमारे थर पार्ट पर आते हैं A is the set of all x x is the natural number and multiple of 3 और B is the set of all x x is the natural number less than 6 इसको आप set better form में भी ली सकते हैं रोश्टर form में भी ली सकते हैं A union B मैं समझा देता हूं इसको रोश्टर form में देखिए अगर हम इसको A set को रोश्टर form में लिखेंगे तो क्या बनेगा natural number भी है तीन का multiple भी है तो तीन का multiple 3, 6 यह natural भी है 9 dot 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 and so on x is the natural number less than 6 6 से less क्यों से natural number होते 1, 2, 3, 4, 5 अगर इसको हम A union B में लिखेंगे 1, 2, 3 उसमें हमारा common होगा 4, 5, 3 एक पार 3, 6, 9 12, 15 and song 3 के multiples A union B को आप ऐसे लिख सकते है 1 marks में अगर आप सेट बिल्टर form में लिखना जाए सेट बिल्टर form में लिख सकते है यह लिखने के हमें रोश्टर form में लिखने की दरूर तनी है डारेक्ट हमें union B लिखना है 3, 2, 4, 5 यह क्या है 3 का multiple 4, multiple of 3 3 का multiple इस तरे लिखेंगे similarly 4th set पे आए 4th part पे A is the set of all x S is the natural number and x lies between 1 & 6 यह S is the set of all x S is a natural number and x lies between 1 & 6 6 including 1 excluding यह 1 नहीं है B is the set of all x S is the natural number and x lies between 6 & 10 तो A union B obviously इसमें natural number समारे कों से आगए 1 आएगा नहीं 1 से greater है 2, 3, 4, 5, 6 और किसमें कौं से आगए 6 से बड़ा 10 से कम 7, 8, 9 यहां यहांने कि A and B कि अगर बात करें एक से बड़ा 2, 3, 4, 5, 6 6 तक 6 से बड़ा कि 7, 8, 9 यहां है हमारा असर और से इसमें लिखना जाओ तो उसमें भी आप लिख सकते हैं It is the set of all x x क्या है natural number है और 10 से क्या है x is a natural number less than 10 यहां लिख सकते है x greater than 1 और less than 10 एक और 10 के बीच में है लेकिन x क्या है क्योंकि x एक और 10 के बीच में 4.5 भी होता है 4.5 तो नहीं है x belongs to n दिए स्टार्ट करतें question number 2 like a is equal to set containing a and b b is the set of those elements containing b is the set having elements a, b, c is a subset of b आपने बताना चाए a, b का subset है इससे last lecture में आपने किया था a का हार एक element अगर b में है तो a, b का subset होगा है हार एक element yes आप लिखोंगे yes a is subset of b b क्यों क्योंकि a का हर एक element b में है you can say this is the proper subset यह proper subset के लिए a, b का proper subset है क्योंकि a का हर एक element b में है और a और b आपस में equal भी नहीं है but is a union b a union b कैसे find out करते हैं दोनों के elements collect करते हैं a के भी और b के जो repeated है सुरब उनको एक बार लेना है a, b a, b, c लेकिन a, b तो आचुका है c ओर लिख देंगी यह a, b से लिख देंगी question no.3 if a and b are two sets such that a is subset of b then what is a union b given के है आपने सरब यह लिखना है a union b मैंने आपको बताया था a union b अगर दो sets दिये हुए है a set दूसरे का subset है तो union किसके इकवल आती है super set की इकवल आती है तो a union b is equal to b आया था जैसे हमारा यहां पर भी example था a union b b के इकवल आया है यहां पर a किसका subset था b का intersection लेते हैं तो subset की इकवल आती है और union लेते हैं तो super set की इकवल आता है प्रिके स्टार करते है question number 4 if set a is equal to 1,2,3,4 set b containing elements 3,4,5,6 c दे रखा 5,6,7,8 and d में elements दे रखे 7,8,9,10 find a union b a union c b union c a union b union c b union c union d union find out करनी है बस a union b a और b के elements क्या करेंगे collect करेंगे a के b और b के लिए जो रिपेटे हैं उसको छोड़ना है 1 a के लिखने 1,2,3,4 फिर b के लिखने बट 3 और 4 को रिपेटे हैं आएं 5 और 6 और लिखना है अग सेकेंड के हमारा a union c a के elements लिखने हैं 1,2,3,4 फिर किसके लिखने c के 5,6,7,8 थाइस पर कोई नहीं 5,6,7,8 फिर हमने थार में b union c b union c 3,4,5,6 और c के लिखेंगे a union b union c तीनों के elements a,b,c 1,2,3,4 फिर के लिखेंगे 3,4 तो आ गया है 5,6,7,8 सारे elements लिखेंगे 5 फिर में b union c union d तीनों union लेगे हैं वही b c d की v के element देखेंगे क्या क्या है 3,4,5,6 और c के element 5,6,7,8 5,6,7,8 9,10 7,8 नहीं लिखेंगे द्वारा और question number 5 है हमारा find the intersection of each of pair in question in question in question first first की अंदर जो हमारा question है first x है हमारा 1,3,5 और y है 1,2,3 first part intersection निकालनी है तो x intersection y जो common elements आएंगे common in में क्या है 1,4,3 वही होगा हमारा one है 3 second part second में हमारे a, i,o, u यह है set हमारा a is equal to a, e, i,o, u 2 और b में है हमारे पास a, b, c तो intersection निकालेंगे तो a intersection b किसके को हो जाएगा वही a intersection b a को मन है और कुछ को मन है नहीं देखिए question number 5 third part set a दिया हमारे पास set of all x x is a natural number and multiple of 3 और b intersection find out करना b देखिए set of all x x is the natural number less than 6 obviously आपने अंसर लिख में elements लिखना चाहो जिसके फर्स्टी question है हमारा but fifth में हमें intersection find out करने natural number है multiply for 3 है 3, 6, 9, 12 and so on ऐसे हो जाएगा हमारा और b x is a natural number less than 6 इसमें कौन कों से आएगा है वही natural number less than 6 1, 2, 3, 4, 5 common बताएंगे वही क्याएगा common सरफ 3 आएगा intersection 3 में क्या जाएगा single element हमारा 3 आएगा second x is a natural number and x lies between 1 and 6 यहनि कि 2, 3, 4, 5 आएगे x natural number 6 और 10 के पीच में 7, 8, 9 क्या कुछ common आएगा नहीं आएगा तो empty set यह में कुछ भी common नहीं है तो a intersection b हमारा क्या एगा empty set कुछ भी common नहीं question 6 पे आदें if a, b, c, d क्या section हमारे पास given है intersection निकाला है question में जी तो कैसे निकालेंगे जैसे पाबी निकाला था a intersection b a और b में common देख लो क्या common आ रहा भई second part b intersection c b or c में common देख लो 13 आ रहा है common 11 और 13 क्या रहा है 11 और 13 common और b or c में fourth part पहले b intersection c निकालेंगे फिर a के साथ intersection निकालेंगे देखें a intersection c intersection d यानि कि तीनों में common तीनों में common तीनों में common a c d देखो a हमारा यह है c यह है d यह क्या common आ रहा है 11 common 15 17 है इसमें कोई 15 है बट इसमें नहीं है तो क्या आ गया अब उपर वाले को रब कर देते हैं अब इसके बाद हम fourth part अब डारेक्ट ए इंट्रसेक्शन बी इंट्रसेक्शन सी यह होता है इंट्रसेक्शन बी इंट्रसेक्शन सी होता है कि एक साथ इंट्रसेक्शन ले सकते हो या पहले इंट्रसेक्शन सी निकाल लो बी इंटरसेक्शन सी वी और सी निकाला जाएंवन तर्ट इंगा था और यह हमारा किसकी एकवल है 3579 तो डायट निकालते हम एंटरसेक्शन वी इंटरसेक्शन सी अब देखिए ए और सी में और बी इंटरसेक्शन सी में कुछ मना रहा है 11 को मना रहा है कि विट ओए इंटरसेक्शन वी और वी यूणिंट यह आपको अलग अलग निकालने पढ़ेंगे वहां पर तो आप एक साथ तीनों की इंटरसेक्शन ले सकते लेंगे फिर इंटरसेक्शन लेंगे ए इंटरसेक्शन भी निकाले के इंटरसेक्शन वी क्याँ गाहिए 7979 11 और हमें क्या निकालना है फिर वी यूनियन सी वी यूनियन सी बी और दिए टी यूनियों 7-9 11 13 15 यह आग्या तो इस इन्हाइच ए इंटर्सेक्शन बी अर फिर क्या लेना है इंटर्सेक्शन लेना है बी उनियूंट सब्सक्राइब क्या रहा है सेवन नाइन इलेवन कि एक पार्ट पार्ट सिस्पार्ट में ए यूनियन दी बी यूनियन सी ए यूनियन दी निकाल लें इंडी एक डी के साथ विनियन 3 5 7 9 11 एक डी के साथ 3 5 7 9 11 15 17 यह आगया और एंडी आप बी यूनियन सी विविए जी अभी निकाला था नहीं विए नियून सी हमने यह निकाला भी सावन दाएवन 13 15 तो हमें इनका क्या लेना इंटरसेक्शन लेना है इसको मैं रफ कर देता हूं यहां तक ठीक है अब तो यह भी रफ कर देता हूं बी यूनियन दी और इंटरसेक्शन वी यूनियन सी निकालने देहिंगी इन दोनों की क्या रहा है इन दोनों में क्या देखना है को मैं क्या रहा है एक सेवर नाइन इलेवन और फिप्टीन सेवर नाइन इलेवन और फिप्टीन देजह दिए दिए और भी दिए पास माइनस बी निकान नहीं डिफ्रेंस ऑफ सेक्स जैसे कि हम उने बेसिक रवाया था फाइंड आउट किया था ए माइनस बी फास्ट एमें से यानिकी ए ऑफ एक त्रीजिए नहीं ट्वैल 15 18 29 अर माइनस बी बी कि ओर एक ट्वैल शीटेंट को सिस्टीन ट्वैंट कि ए को आइंड इसे बीड़िया और सब्सक्राइब ट्री एक माइनस करके करेंगे सारी मायनस हो जाएंगे फोर एक त्वेल इसमें नाइन मैं ट्वेल ट्वेल माइनस हो गया लें तो यह एक है तो ड्रक्राइब 13 टरक्राइब में विल्कुल निए ए में से 369 6 नहीं आएगा कट जाएगा 39 12 आएगा 15 आएगा इटीन आएगा तुटीन आएगा शिक्स को नहीं है को मैं रिमेंट नहीं लिखना और चीन एलिमेंट भी नहीं लिखने सी के साथ कर देने हमारे पास क्या आजेगा 39 12 15 18 21 इस तरह से हम फाइंड आउट करें हैं फुर एक्जमबल एक थारड़ कर लेते हैं कि ए माइनस भी एक एलमेंट्स लिखने इडी का एक बी नियुक्षा जाएगा स्थेट अलिमेंट्स डीक एलमेंट्स और मैं इनस हो जाएगा पहले कोमन देख लो कोन सार है में को में आ रहे हैं जो नहीं तो अ के आप्छेमेंट दुट 15 को छोड़ दो फीन छे नौ बारा थारा इक्तिस गई जैगा और अब आकिक हमारे से आप इस इस दरह से आप विली मैना सिस्थ हैं दो कर सकते हैं कि स्टार्ट करते हैं क्वेशिन नुमर 7 इफ सेट ए इस इगल दू सेट ऑफ ओल एक्स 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 नेट्र लंबर यानि इसको रोस्टर फोर में लिखना चाहें 1 2 3 4 5 6 7 8 लगा देंगे एक्सिजन इवन एक्स नमबर 2 4 6 8 10 वह नुम्बस आ जाएंगे सी दा सेट ओल एक्स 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 नेट्र नेट्र नमबर 1 3 5 7 9 इस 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 प्राइम नमबर आजाएंगे मारे 2 2 2 इवन प्राइम रोगा अकेला सिरफ 2 3 5 7 11 13 यह नमबस आ जाएं फाइं एंट्र सेक्षन बी ए और बी की इंट्र सेक्षन लेंगे बन मार्स में आते हैं आपको स्रफ अंसर लिखना और कुछ नहीं करना देखिए लिखना आपको स्ब्सक्राइब तो क्या गई एवन में तो ओड और एवन दोनों होते हैं और बी में सरफ इवन इवन यह देखे लो कौन किसका सबसेट है अपने आपता लग जाएगा बी एक सबसेट है विल्जा जाए थिए ना क्योंकि इसमें 2468 उसमें सारे आ समझा रहा है तो इंटरसेक्शन पी किसके को आगया वी की को आजाएगा समझ आगया क्योंकि बीए का क्या है सब सेट है रोश्टर फोर्म में लिख सकते हो 2468 यह आजाएगा हमारे पास क्योंकि बी में आएंगे हमारे 2468 और सेट ए में होंगे 12345678 ठीक है कि एक सबसेट है देखिए ए में बताया था यह आएंगे हमारे पास नंबर सबसेट है और सी में क्या हैंगे सबसेट है यानि कि 1357 तरब सी लिख दो या 1357 आप लिख सकते हैं यानि कि सी एका सबसेट है तो सी आ जाएगा थार एंटरसेक्शन बी सबसेट है जीतने भी नंबर साएंगे वो सारे ए में आ जाएंगे तो 357 उसमें श्रावन सबने बिक था आई पेसमें फूल्व समय में एक डिया जर हुद Thank you सीङो इसमील्ग को ऐए बिन जारे好了 assertела बॉर फूर कम उसमें नहीं होता ना मिरलों कुछ भी ऊता थो भी इंट्रस्थेंस से किसके पुख्याकर्द एक फ़िए क्या कुम्त है लिए दिए बिजनद्रसंटी वे इंट्रसेकशन दी वे शेयमेश ए वह लिए नमबर से यह यह यहीं या नमबर्स, इवन नमबर्स 2, इवन ऐचलनमर्स 2, 4, 6 और इसमें सरफ प्राइब नमबर इवन एगी होगा, तो कॉम्बड क्या आएगा स्क्रफ 2 समझ आ रहे है, क्या आएगा स्क्राफ 2 में C intersection D C intersection D C or D में ओर देट्चुन नमबर प्राइम नमबर लिए निए प्राइम नमबर दोड में क्या हैंगे C में ओर में क्या हैंगे 1 3 5 7 9 और D में क्या हैगा 2 3 5 D जब प्राइम नमबर 2 3 5 7 9 थीक है तो कोन-कौन चेंट को लागे थी फाइफ सेवन नाइन यह आगए ठीक है और यह कैसे नमबर्स है प्राइफ प्राइफ नमबर अर लेकिन तो भी ओद है तो तो नहीं आया है तो क्या आगे हमारे पास X is an old prime number common कौन से आएंगे मारे पास अगर common लोगे तो हमारे पास C intersection D में कौन कौन से common आएंगे 3, 5, 7, 9 old natural number 11 ठीक है 9 sorry 9 common नहीं आएगा क्योंकि D की अंदर सर्फ prime number से है D की अंदर prime number से नो थोड़ा ही है 7, 11, 13, 17, 19 तो common हमारे पास कौन से आएंगे 2 को छोड़के बाकी की ये number सारे क्या आजाएंगे 2 नहीं आएगा common C intersection D के अंदर हमारे पास common ये आजाएंगे 3, 5, 7 old 9 11, 13, 15, 17 हमारे पास C में तो C intersection D में 3, 5, 7 11, 13, 17, 19 2 नहीं आएगा X is an old prime number old क्यों लिखा क्योंकि prime नमबर ही आएंगे सारे लेकिन 2 नहीं आएगा ले स्टाट करतें question number 1 वी चोथा flowing pairs of sets are diswined diswined sets के कौन-कौन से pairs हैं आपने बताने हैं diswined sets मैंने बताया था 2 sets जिन में कुछ भी common नहीं होता कोई भी element common नहीं आता यानि कि their intersection is empty तो क्या होते हैं हमारी diswined sets set है हमारा 1,2,3,4 and first part देखे X is the natural number 4 और 6 के बीच में 4 और 6 के बीच में natural number क्या आजाएंगे including 4 4,5 4,5 आजाएंगे 1,2,3,4 इसमें तो A intersection B इन दोनों की क्या आजाएगी 4 आजाएगी तो इस आजाएगा नोट डिज्वाइंग सेक्स first part नोट डिज्वाइंग सेक्स क्यों क्योंकि इन दोनों सेक्स में 4 तो common आई जी रहा है ठीक है second A, I, O, C, D, E, F A, E, I, O, U, C, D, F E are a common तो इंटर्सेक्शन एंप्टी नहीं है नो डिज्वाइंग सेक्स सिंस इंटर्सेक्शन ओफ लिखना चाहिए आप इंटर्सेक्शन ओफ जीवाइंग सेक्स इंटर्सेक्शन ओफ जीवाइंग सेक्स्वाइंग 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 इंट्रसेक्षन इस एंप्टी तो इसे से हमारी डीज्वाइन सेट्स कुछ नवर टेंट पर आदें सेट एप्स डिया एबीसी डी और वाई प्रीजिए एस माइनस वाई निकाल लाएं सरफ X की एलमेंट आएंगे esk kg के नहीं प्राइएंगे और वाई निकाल आएंगे हमारव अर्वारा-वाय के नहीं इंट हो आएकव एंटि को एक्स के नहीं देकेवाई लिखेंगे आप, D, D, R नहीं लिखेंगे, B नहीं लिखेंगे, G, X Intersection Y, कुछ को मनार है, B और D हमारे common आरे, बस B and D, मैंने यहीं लिखते हैं, आपके यहीं पर चलो कोरगाते हैं, B and D हमारे common आरे elements हो हमने लिखते हैं, question number 11 पर, if R is set of real numbers and Q is set of rational numbers, then what is R minus Q, R minus Q किसके इकवल होगा भई, set of real numbers में से, rational numbers जाएंगे, आपको पात है, जो real number में कौन कौन से होगे हैं, rational numbers और, irrational जोनों होते हैं, और, real में से, जब rational चले जाएंगे, तो कौन से बचेंगे, irrational बचेंगे न, तो R minus Q is equal to set of irrational numbers, दिखे, question पर पर बेला स्टार्ट करते हैं, whether each of the flowing statements, is true or false, justify your answer, आपने statements दिए हुए, 4 statements दिए हुए है, आपने बताना है, कौन सी false है, कौन सी true है, set 2345 and set containing 3 and 6, are disjoint sets, क्यों है disjoint sets हैं, नहीं, यह disjoint set बोला हुए, तो यह कैसी है, false, false क्यों है, क्योंकि यह disjoint नहीं है, disjoint वो हो दिया है, इसमें कोई भी element common, नहीं हो, इनमें element, बोट दा से, बोट दा गीवन से, हैं, common element 3, so these are not disjoint sets, since 3 is common element, आप लिख सकते हो, false, since, जो 3 है, intersection 3 is the common element, यह लिख सकते हो, ठिके, A, I, O, U, A, B, C, D, कुछ common आरहा है, yes, A common element आरहा है, यह भी disjoint नहीं है, अर लिखा हो है, disjoint है, यह false है, since, intersection of both the, empty, both the given sets, is not an empty set, ठीक है, इसलिए disjoint, नहीं है, थार्ड में, 2, 6, 10, 4, इसमें, इसमें कुछ common आएगा, नहीं आएगा, और यह disjoint है, yes, true, fourth, 2, 6, 10, 3, 7, 11, there are disjoint sets, यह disjoint है, कुछ भी common नहीं है, इसमें, अलग-अलग हैं यह sets, बिल्कुल, यह कुछ भी common element नहीं है, तो यह हमारी disjoint sets है, तो इसका मदलब क्यान है, this statement is true, अलग-अलग हैं,